किन भादों के महिने में इसे हरसोलास पूर्वक मनाया जाता है। दसलक्षन पर्व हमें त्याग साधना का संदेज देता है। इन दनों में किया हुआ त्याग चोगनी फल को प्रदान करता है। और यदि अतिशयकारी, भूगर्विसे प्रक्टित, चतुर्थ कालीन, मुनी सुगरतनाथ भगवान के चर्णों में रहकर यह पर्व मनाया जाए। तो और भी हमारी विशुद्धी पढ़ाने में सहायक होगा। आप प्रती दिन टीवी में अविशेग देखते हैं। जहाजपूर में आकर आप दसलक्षण पर्वे में अपना समय बिताएं, यह मेरा आपके लिए प्रेड़ना है। और यदि आप घर में रह रहे हैं, तो घर में ही रहकर साधना करें। बहुत-बहुत मंगल आशिरवाद। जंगल में नाक का, शेहरों में बाग का, और दसलक्षण में त्याक का बड़ा ही महत्व है। जिनवानी में वलनों का, सुनने के लिए करनों का, और दस दिन में रहने के लिए मुनिशुरत नात भगवान के चलनों का बड़ा ही महत्व है। अनाज में दाने का इनाम में पाने का और दसलक्षन परोपर आपके यहां आने का बड़ा ही महत्व है अम्रीम श्रीमन्तं भगवन्तं क्रिपाल संतं दश्वादी हिजवे इसंपर मत दोगे शमूझी पर अपर अच्छेसे अरे गन्ने भारते से आइस्टां दाते लात प्रक्रामे वीनिर्वान संबस्टरे मचिस्च मेलिश भादो मल्के सुपले पक्षे सथिमेति थाओ गुर वास्रे मुनियारिगर सेखल करो शेर्थम जिला विचिंचे आमेश्वाहाँ प्रभुभाति में मन, प्रभुभाति में मन, मंगनी हो रहा है ओम रिमनादी मुल मंत्रे बोनों शर्व शांतिन तष्टिम पष्टिम चा करू करू ओम नम अरते भगवते ब्रख्णिन तष्टिम पष्टिम चा करू करो अनाथ विद्या नमनता हरू grands शानत हैं सब्सक्राइब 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 शान्ति करा नवा शर्वाशान्ति खुरू खुरू दो बक्ति प्रशादात लक्षमी पूर राज गे पजश्व बज़त तरफ प्रचन पपनादा जनी तो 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 कि सब तो परिवारस से तो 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 सम्रदी रस्तो कल्यान मस्तो सुख मस्तो आई ब्रदी रस्तो क्लोते दन्नान्यम सदास्तो सदास्तो असी सर्धार में बल आयू आरोग आश्वर ब्रदी रस्तो सदास्तो ओमनी मरम नमो संपून कल्यान मंगल रूप मौक्ष पुरुशा थाश्च भवतो सम्पूचे कानाम प्रतिपाले काना यती इंद्रे सामाने तपोधनाना देशाष्य राष्य राष्य पूरे से राग्या करो तो शांती ओगेवान जी नेंद्रे जैजनेन बन्धूम भोगर्वशे प्रक्टित अतिशािकारी मुनस्वराव